तो नमस्कार, आज बहुत टाइम के बाद फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube channel LEARN PRO LESSONS में। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग NCERT SUMMARY SERIES कर रहे हैं और हमने लास्ट टाइम NCERT SUMMARY SERIES में क्लास सिक्स ज्योग्राफी का फर्स्ट चैप्टर हिस्ट्री का कवर अप कर लिया था। ज्योग्राफी हम पहले ख़त्म कर चुके हैं। आज हम हिस्ट्री का ज्योग्राफी NCERT CLASS 6 का सेकंड चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे, जिसमें आपको पता लगेगा कि हम कैसे एक हंटर्स, शिकारी से खाना कलेक्ट करने वाले यानी कि खाना इकट्ठा करने वाले बन गए। देखिए, इन समरी सीरीज़ का मेरा एम ये रहता है कि आपको सिर्फ मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें ही पढ़नी पड़े, आपको पूरी की पूरी NCERT चैप्टर्स नहीं खंगालने पड़े और आप बहुत ही कम टाइम में और इनको शॉर्ट तरीके से अपने कितने भी कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम, चाहे यूपीएससी हो, एसएससी हो, आईएएस हो, कोई भी एग्ज़ाम्स को आप बहुत ईजिली अपने कम टाइम को से, सेव करते हुए जल्दी से जल्दी इन चैप्टर्स को आसानी से पढ़ सकें। तो आइए अपना आज NCERT CLASS 6 का हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर शुरू करते हैं। और हाँ, शुरू करने से एक रिक्वेस्ट यार, आप लोग सब्सक्राइब और शेयर नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते हैं, तो देखिए आपको अगर काम पसंद आता है तो आपको ये चैप्टर्स आपको एक्चुअली NCERT तो हर जगह मिल जाती है, मगर शॉर्ट तरीके से जो चीज़ें आपके लिए ज़रूरी है सिर्फ वही मैं आपके लिए उठाकर एक जगह मैंने नोट्स फॉर्म में इकट्ठे किए हुए हैं। तो आपको ये काम पसंद आता है तो आप इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। तो और कमेंट करें कि जहां आपको समझ में नहीं आता है या आपको पढ़ने में कोई दिक्कत होती है तो मुझे कमेंट करें और बताएं कि आपको कहाँ परेशानी आ रही है। तो आइए शुरू करते हैं अपना सेकंड चैप्टर हिस्ट्री का, from hunting gathering to growing food, मतलब शिकार और इकट्ठा करने से खाना उगाने के लिए। पहले हम खाना ढूंढते थे और हमारे इतिहास में जब इंसान थोड़ा डेवलप हुआ तो उसने खाना उगाना भी शुरू किया, that is called growing food food. तो देखिए भीमबेटका जो कि मध्य प्रदेश में है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है जो आपको एग्जाम में आती है। भीमबेटका मध्य प्रदेश में, ये एक ओल्ड साइट है, साइट थी जहाँ पर केव्स यानी कि सुरंगें, गुफाएं और पत्थरों से बने शेल्टर्स वहाँ पर बने हुए थे भीमबेटका में। People choose these natural caves because they provided shelter from the rain, heat and wind. देखिए पुराने समय में इंसान को हवा से, आग से, पानी से बचना होता था, तो एक शेल्टर के तौर पर वो भीमबेटका की केव्स को यूज़ किया करते थे। यानी कि भीमबेटका एक तरह से एक एग्जाम्पल है उन केव्स का जहाँ पर पुराना इंसान रहा करता था। These rock shelters are close to Narmada valley, और ये जो रॉक शेल्टर्स है ये नर्मदा वैली के काफ़ी, नर्मदा घाटी के काफ़ी क्लोज रहते थे।
They call the earliest period call Palaeolithic यानी कि जो पुराना समय था उसको बोला जाता था पैलियोलिथिक। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि पैलियोलिथिक का मतलब क्या होता है। ये जो पैलियोलिथिक वर्ड है ये ग्रीक वर्ड दो वर्ड से मिलकर बना है। एक का नाम है पैलिलियो और दूसरा का नाम है लिथोस। पैलियो का मतलब होता है ओल्ड, पुराना, लिथोस का मतलब होता है stone. The name points to the importance of finding of stone tools. देखिए अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि पैलियोलिथिक एज कौन सी थी, या आपको इंटरव्यू में कोई पूछ लेता है कि पैलियोलिथिक एज कौन सी थी, तो यानी कि स्टोन टूल से बनी हुई, जिस सभ्यता में, जिस समय, जिस समय काल में स्टोन यानी कि पत्थरों से बने हुए औजारों का इस्तेमाल होता था उसको पैलियोलिथिक एज कहा जाता था। The Palaeolithic period extends from two million ago years ago to twelve thousand years ago. जो पैलियोलिथिक पीरियड था वो दो मिलियन साल से लेकर बारह हज़ार साल पुराना था। The long stretch of time is divided into lower, middle and upper Palaeolithic. और इस पैलियोलिथिक एज को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, तीन भागों में डिवाइड किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं लोअर पैलियोलिथिक, मिडल और upper Palaeolithic. This long span cover over 99% percent human history. जो पूरा हमारा ह्यूमन इतिहास है, हमारी जो ह्यूमन हिस्ट्री है, 99 परसेंट, निन्यानवे प्रतिशत इस पूरे भाग में समा जाता है। Beginning about 12,000 years ago till about twelve, 10,000 years ago is called Mesolithic. देखिए दो मिलियन से लेकर बारह हज़ार तक तो पैलियोलिथिक था और बारह हज़ार से लेकर दस हज़ार साल तक था मेसोलिथिक। इसको बोलते हैं मिडिल स्टोन एज, मध्य पाषाण काल जिसको आप हिंदी में कह देते हैं। Stone tools found during this period are generally tiny. और जो मेसोलिथिक में जो पत्थर के जो औजार मिले करते थे वो जनरली टाइनी होते थे, you can say छोटे, टाइनी यानी कि छोटे होते थे, और इनको माइक्रोलिथ्स भी बोलते थे। माइक्रो आप साइंस में पढ़ते हैं, उसको माइक्रोलिथ्स भी कहा जाता था। Microliths were probably stuck on to handles of bone और wood to make tools such as saw और सिकल। जो माइक्रोलिथ्स के एज में जो टूल्स थे वो बोन्स के, हड्डियों के, हड्डियों से एक हैंडल बनाकर या उसमें एक लकड़ी फंसाकर कुछ एक औजार बना दिए जाते थे, जैसे सॉ, सिकल, दराती वगैरह काटने के लिए उस तरह से औजार को बना दिया जाता था। At the same time older varieties of tool continue भी, और उससे पुराने भी औजार वहाँ पर यूज़ किए जाते थे। और जो इसके बाद की एज आती है दस हज़ार साल पुरानी, उसको हम नियोलिथिक बोलते हैं। तो तीन आपने पढ़ी, पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक और Neolithic. The first animal to be tamed was wild ancestor of dog. ऐसा माना जाता है जो पहले uh, किसी uh, जानवर को अगर इंसान ने अपने नियंत्रण में टेम किया तो उसको वो कुत्ता था। तो यानी कि कुत्ते को सबसे पहला एक पालतू जानवर बनाया गया। ये एग्जाम में क्वेश्चन बहुत भरा जाता है। देखिए मैं टॉपिक वाइज टॉपिक नहीं हम पढ़ यहाँ पढ़ रहे हैं, हम लोग सिर्फ वही पॉइंट्स कैचअप करेंगे जो कि आपकी NCERT में बहुत ज़्यादा ज़रूरी माने जाते हैं। हाँ जी आप।